How Hitler turns Germany into a Nazi, a fascist और अ टोटलिटेरियन स्टेट। दोस्तों, अपनी पिछली वीडियो में हमने देखा था कि कैसे हिटलर 1933 में जर्मनी का चांसलर बनता है और फिर सिचुएशन का फायदा उठाकर सारी पावर अपने हाथों में ले लेता है, यानी कि एक डिक्टेटर बन जाता है। आज हम ये जानेंगे कि एक डिक्टेटर बनने के बाद हिटलर किस तरह की पॉलिसीज अडॉप्ट करता है, या फिर ये कहिए कि कैसे जर्मनी को फैशिस्ट स्टेट में बदल दिया जाता है। आइए शुरू करते हैं। Features of the Nazi totalitarian state. Hitler Gleichschaltung यानी फोर्सिबल कोऑर्डिनेशन नाम की पॉलिसी फॉलो करता है। इसके तहत गवर्नमेंट सिटीजन्स की लाइफ के ज्यादा से ज्यादा एस्पेक्ट्स को कंट्रोल करने की कोशिश करती है। इसमें उसकी मदद करती है ह्यूज पुलिस फोर्स और स्टेट सीक्रेट पुलिस, जिसे गेस्टापो कहा जाता है। गवर्नमेंट को अपोज या क्रिटिसाइज करना किसी के लिए भी डेंजरस हो जाता है। नाजी पार्टी के अलावा सभी पॉलिटिकल पार्टीज को बैन कर दिया जाता है, यानी जर्मनी भी इटली और यूएसएसआर की तरह एक वन पार्टी स्टेट बन जाता है। स्टेट लेजिस्लेचर्स अभी भी एग्जिस्ट करते थे, लेकिन उनके पास कोई पावर नहीं थी। उनके ज्यादातर फंक्शंस नाजी स्पेशल कमिश्नर द्वारा किए जाने लगते हैं, जिसे हर एक स्टेट में बर्लिन गवर्नमेंट यानी हिटलर द्वारा अपॉइंट किया जाता था। स्टेट के सभी ऑफिशियल्स और अफेयर्स पर पूरी तरह इनका ही कंट्रोल रहता था। इसके अलावा स्टेट, प्रोविंशियल या म्यूनिसिपल इलेक्शंस भी नहीं कराए जाते। सिविल सर्विस को पर्ज किया जाता है, यानी कि उसमें से सभी जूस और स्टेट के एनिमीज या कहें कि हिटलर के विरोधी लोगों को हटा दिया जाता है। ट्रेड यूनियंस को अबॉलिश कर दिया जाता है, उनके फंड्स को कन्फिस्केट कर लिया जाता है और लीडर्स को अरेस्ट। ट्रेड यूनियंस की जगह जर्मन लेबर फ्रंट ले लेता है और सभी वर्कर्स के लिए इसकी मेंबरशिप लेना कंपलसरी कर दिया जाता है। किसी भी तरह की शिकायत यानी ग्रीवेंसेस से गवर्नमेंट खुद ही डील करती है, स्ट्राइक्स करना अलाउड नहीं था। इसके अलावा एजुकेशन सिस्टम को क्लोजली कंट्रोल किया जाता था, जिससे चिल्ड्रन को नाजी ओपिनियन से इंडोक्ट्रिनेट किया जा सके। नाजी थियरी के साथ फिट करने के लिए अक्सर स्कूल टेक्स्ट बुक्स को रीराइट किया जाता था, खासकर हिस्ट्री और बायोलॉजी को। हिस्ट्री को डिस्टॉर्ट करके यह दिखाया जाता है कि ग्रेटनेस सिर्फ फोर्स के जरिए ही हासिल की जा सकती है, जैसा कि हिटलर का व्यू था। बायोलॉजी में नाजी रेस थियरी डोमिनेट करती है। टीचर्स, प्रोफेसर्स पर कड़ी निगरानी रखी जाती है ताकि वो पार्टी लाइन के विरोध में कुछ भी ना सिखाएं। इसके अलावा सभी बॉयज को 14 साल की एज में हिटलर यूथ नाम की ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करनी होती थी और सभी गर्ल्स को लीग ऑफ जर्मन मेडन्स।
रेजीम द्वारा ट्रेडिशनल बॉन्ड्स जैसे कि फैमिली के प्रति लॉयल्टी को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश भी की जाती है। बच्चों को सिखाया जाता है कि उनकी पहली ड्यूटी हिटलर को ओबे करना है। हिटलर फ्योरर का टाइटल अडॉप्ट करता है, जिसका मतलब होता है लीडर या गाइड। स्टूडेंट्स के बीच फ्योरर इज ऑलवेज राइट के स्लोगन को पॉपुलर कर दिया जाता है। यहां तक कि उन्हें इनकरेज किया जाता था कि वो अपने पेरेंट्स को गेस्टापो के सामने बिट्रे कर दें, और बहुत से बच्चे ऐसा करते भी हैं। फैमिली को लेकर एक स्पेशल पॉलिसी अडॉप्ट की जाती है। नाजीज को डर था कि बर्थ रेट डिक्लाइन कर रहा है, इसलिए रेशियली प्योर और हेल्थी फैमिलीज को ज्यादा बच्चे पैदा करने के लिए इनकरेज किया जाता था। फैमिली प्लानिंग सेंटर्स को क्लोज कर दिया गया था और कॉन्ट्रासेप्टिव्स पर बैन लगा दिया गया था। लेकिन ऐसे लोग जिन्हें अनडिजायरेबल समझा जाता था, उनके लिए नियम उल्टा था। उन्हें नाजीज द्वारा डिस्करेज किया जाता था अपनी फैमिली बढ़ाने से। इसमें जूस और जिप्सीज के साथ फिजिकली और मेंटली अनफिट लोग आते थे। 1935 में जूस और आर्यंस के बीच मैरिज को फॉरबिडन कर दिया गया था। तीन लाख से ज्यादा लोग जिन्हें अनफिट करार कर दिया गया था, उन्हें जबरदस्ती स्टेरिलाइज कर दिया जाता है। इसके अलावा सभी तरह के कम्युनिकेशंस पर मीडिया को minister of propaganda doctor Joseph Goebbels द्वारा कंट्रोल किया जाता था। Radio, newspapers, magazines, books, theatre, music और आर्ट सभी को सुपरवाइज किया जाता था। गवर्नमेंट द्वारा सस्ते रेडियोज लोगों को उपलब्ध कराए गए थे। यही वजह थी कि 1939 तक 70% से भी ज्यादा जर्मन घरों में रेडियो आ चुका था। लेकिन यह सिर्फ एक मटीरियलिस्टिक बेनिफिट नहीं था, बल्कि इसके जरिए लोगों तक लगातार नाजीज के मैसेज को पहुंचाया जाता था। 10th मई 1933 को नेशनल बुक बर्निंग डे मनाया जाता है, जिसमें जूइश, सोशलिस्ट और बाकी सस्पेक्ट राइटर्स द्वारा लिखी बुक्स को यूनिवर्सिटीज में बड़े-बड़े बॉनफायर्स ऑर्गेनाइज करके पब्लिकली जलाया जाता है। 1934 तक करीब 4000 बुक्स फॉरबिडन लिस्ट में थी, क्योंकि उन्हें अन-जर्मन बताया गया था। इसी तरह 20 मार्च 1939 को लगभग 5000 कंडेम्ड पेंटिंग्स और ड्राइंग्स को बर्लिन के सेंट्रल फायर स्टेशन के बाहर जला दिया जाता है। आर्टिस्ट्स, राइटर्स और स्कॉलर्स को लगातार हरास किया जाता है और कोई भी ओपिनियन जो नाजी सिस्टम में फिट ना बैठता हो, उसे एक्सप्रेस करना जैसे इम्पॉसिबल हो जाता है। इन मेथड्स की हेल्प से पब्लिक ओपिनियन को मोल्ड किया जाता है और नाजीज के लिए मास सपोर्ट को कायम रखा जाता है। कह सकते हैं कि जर्मनी को पूरी तरह एक पुलिस स्टेट में बदल दिया जाता है। नाजी पार्टी की पैरामिलिट्री फोर्स एसए और गेस्टापो की हेल्प से पुलिस नाजी रेजीम के विरुद्ध हर तरह के ऑपोजिशन को खत्म कर देती है।
लॉ कोर्ट्स में भी इंपार्शियल व्यवहार नहीं किया जाता। एक बार स्टेट एनिमी डिक्लेयर होने के बाद किसी को फेयर ट्रायल मिलने की कोई उम्मीद नहीं रह जाती। 1933 में हिटलर द्वारा शुरू किए गए कंसंट्रेशन कैंप्स पूरी तरह भर चुके होते हैं। इसमें पॉलिटिकल प्रिजनर्स जैसे कि communists, social democrats, Catholic priests और प्रोटेस्टेंट पास्टर्स को रखा जाता था। इसके अलावा होमोसेक्सुअल्स और जूज पर्सिक्यूटेड ग्रुप्स का एक बड़ा हिस्सा थे। लगभग 15,000 होमोसेक्सुअल मेन को कैंप में भेजा गया था और एंटी सेमेटिक पॉलिसी तो नाजी रेजिम का सबसे क्रूअल फेस सामने लाती है। जर्मनी में उस समय सिर्फ 5 लाख के करीब ही जूस थे, यानी वहां की टोटल पॉपुलेशन का 1% से भी कम। लेकिन फिर भी हिटलर उन्हें स्केपगोट्स की तरह यूज करता है। मतलब जर्मनी के साथ जो कुछ भी गलत हुआ उसका जिम्मेदार सिर्फ जूस को बना दिया जाता है। फिर चाहे वो व्यवसाय में मिला ह्यूमिलिएशन हो, इकोनॉमिक डिप्रेशन हो, अनएम्प्लॉयमेंट हो या फिर कम्युनिज्म। हिटलर रेशियल प्योरिटी की बात करता है, यानी कि आर्यन रेस स्पेशली जर्मन्स को नॉन आर्यंस जूस के कंटेमिनेशन से फ्री रखने को कहता है और इसीलिए जूस को जर्मनी से पूरी तरह बाहर करने की जरूरत बताई जाती है। नाजीज द्वारा जूस पर किए गए अत्याचारों को यहां बयां कर पाना भी नामुमकिन सा है। इसके ऊपर बहुत सी फिल्म्स बन चुकी हैं। होलोकॉस्ट मेमोरियल्स और म्यूजियम्स भी हैं जो इस दर्दनाक घटना को बयां करते हैं। इस तरह हिटलर जर्मनी को एक फाशिस्ट स्टेट में कन्वर्ट कर देता है। लेकिन हिटलर के पावर में आने का सबसे बड़ा कारण तो इकोनॉमिक डिप्रेशन और जर्मनी को उससे बाहर निकालने का उसका प्रॉमिस था। तो आइए अब हिटलर की इकोनॉमिक पॉलिसी की बात करते हैं। Hitler's economic policy. नाजीज द्वारा इकोनॉमी पर भी क्लोज कंट्रोल बनाया जाता है। नाजीज के पास कम्युनिस्ट की तरह इकोनॉमी को लेकर कोई स्पेशल आइडियाज तो नहीं थे, लेकिन उनके कुछ बेसिक एम्स जरूर थे, जैसे कि अनएम्प्लॉयमेंट को एलिमिनेट करना और जर्मनी को सेल्फ सफिशिएंट बनाना। इसके लिए इंपोर्ट्स को कम और एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करने की पॉलिसी अपनाई जाती है, जिसे ऑटार्की कहा जाता है। इस पॉलिसी के तहत 1936 में फोर ईयर प्लान इंट्रोड्यूस किया जाता है, जिसमें इंडस्ट्रीज को बताया जाता है कि क्या प्रोड्यूस करना है। ऐसी फैक्ट्रीज को बंद कर दिया जाता है जिनके प्रोडक्ट्स की जरूरत नहीं थी। फार्मर्स को एग्रीकल्चरल यील्ड्स बढ़ाने के लिए इनकरेज किया जाता है। फूड और रेंट के प्राइसेस को कंट्रोल किया जाता है। इन्फ्लेशन को अवॉइड करने के लिए फॉरेन एक्सचेंज रेट्स को मैनिपुलेट किया जाता है। इसके अलावा पब्लिक वर्क्स की बड़ी बड़ी स्कीम्स शुरू की जाती हैं, जैसे कि slum clearance, land drainage, motorway building etcetera. Foreign countries को जर्मन गुड्स परचेस करने के लिए फोर्स किया जाता है। आप सोच रहे होंगे ऐसा कैसे किया जा सकता है? इसके लिए कई तरीके अपनाए जाते हैं।
जैसे कि इन देशों से जर्मनी में आने वाले गुड्स के लिए कैश पे नहीं किया जाता, इससे उन्हें बदले में जर्मन गुड्स ही एक्सेप्ट करने पड़ते थे। इसी तरह कुछ ऐसे फॉरेनर्स थे जिनके जर्मनी में बैंक अकाउंट्स थे, उन्हें कैश निकालने की परमिशन नहीं दी जाती और इसलिए उन्हें भी जर्मन गुड्स पर ही अपने पैसे खर्च करने पड़ते थे। इसके अलावा सिंथेटिक रबर और वूल को भी बड़े स्केल पर मैन्युफैक्चर किया जाता है और कोल से पेट्रोल प्रोड्यूस करने का एक्सपेरिमेंट भी किया जाता है, जिससे कि फॉरेन कंट्रीज पर डिपेंडेंस को कम किया जा सके। आर्मामेंट्स पर खर्च बढ़ा दिया जाता है। 1938-39 में गवर्नमेंट स्पेंडिंग का 52% मिलिट्री बजट पर ही खर्च हो रहा था। इसकी वजह यह थी कि हिटलर जर्मनी को जल्द से जल्द एक इकोनॉमिक और मिलिट्री पावर बना देना चाहता था। इस सब की वजह से जर्मन इकोनॉमी में तेजी से सुधार देखने को मिलता है, जिससे हिटलर की पॉपुलैरिटी लोगों के बीच बनी रहती है। इकोनॉमिक पॉलिसी के बाद आइए अब हिटलर की रिलीजियस पॉलिसी की चर्चा करते हैं। Hitler's religious policy. हिटलर द्वारा रिलीजन को भी स्टेट कंट्रोल में लाया जाता है, क्योंकि churches possible source of opposition हो सकते थे। जर्मनी में उस समय दो मेन रिलीजियस सेक्ट्स डोमिनेंट थे, रोमन कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट्स। सबसे पहले बात करते हैं रोमन कैथोलिक चर्च की। 1933 में हिटलर रोमन कैथोलिक चर्च के पोप के साथ एक अग्रीमेंट साइन करता है, जिसे कॉन्कॉर्डाट के नाम से जाना जाता है। इसमें वो जर्मन कैथोलिक्स के साथ किसी भी तरह का इंटरफेरेंस न करने का प्रॉमिस करता है। इसके बदले में पोप कैथोलिक सेंटर पार्टी को डिसॉल्व करने और आगे से पॉलिटिक्स में किसी भी तरह का पार्ट न लेने का वादा करते हैं। लेकिन जल्दी ही दोनों के बीच रिश्ते खराब हो जाते हैं, क्योंकि हिटलर कॉन्कॉर्डाट को ब्रेक करते हुए कैथोलिक यूथ लीग को डिसॉल्व कर देता है और जब कैथोलिक्स इसका विरोध करते हैं तो उनके स्कूल्स को भी बंद कर दिया जाता है। 1937 आते आते कैथोलिक्स पूरी तरह नाजीज के खिलाफ हो जाते हैं और पोप पायस द इलेवेंथ एक एनसिक्लिकल इश्यू करते हैं, जिसमें वो नाजीज को कंडेम करते हैं और उन्हें क्राइस्ट और चर्च के प्रति हॉस्टाइल डिक्लेयर करते हैं। एनसिक्लिकल एक लेटर की तरह था जिसे जर्मनी के सभी रोमन कैथोलिक चर्चेज में पढ़ा जाना था। इसके बाद हिटलर हजारों प्रीस्ट्स और नन्स को अरेस्ट करके कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में भेज देता है। रोमन कैथोलिक चर्च के बाद अब प्रोटेस्टेंट्स की बात करते हैं। क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ जर्मन्स किसी न किसी प्रोटेस्टेंट ग्रुप को ही बिलोंग करते थे, इसलिए हिटलर उन्हें एक राइख चर्च में ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करता है।
और एक नाजी को ही राइख का पहला बिशप बनाया जाता है। लेकिन बहुत से पास्टर्स यानी कि प्रीस्ट्स इसका विरोध करते हैं और उनका एक ग्रुप जिसे मार्टिन नीमोलर लीड कर रहे थे, वो डायरेक्ट हिटलर से गवर्नमेंट इंटरफेरेंस और जूस के साथ हो रही ट्रीटमेंट की शिकायत भी करता है। नाजीज एक बार फिर रूथलेस साबित होते हैं और नीमोलर के साथ साथ 800 से ज्यादा पास्टर्स को कंसंट्रेशन कैंप में डाल देते हैं। इसके बाद विरोध करने वाले और भी पास्टर्स को अरेस्ट किया जाता है और बाकी को फ्यूरर यानी कि हिटलर के प्रति ओबीडियंस की शपथ लेने को कहा जाता है। इस तरह बड़े स्केल पर किए गए परसिक्यूशंस की वजह से चर्चेस कंट्रोल में आते दिखते हैं, लेकिन रेजिस्टेंस जारी रहता है और चर्च अकेली ऐसी ऑर्गेनाइजेशन थी जो नाजी सिस्टम के विरोध में लगातार क्वाइट कैंपेन चलाते हैं। उदाहरण के तौर पर 1941 में कुछ कैथोलिक बिशप्स जर्मन असाइलम में रह रहे मेंटली हैंडीकैप्ड लोगों को मारने की नाजी पॉलिसी का विरोध करते हैं। इस यूथनेशिया कैंपेन में 70,000 से भी ज्यादा लोगों का नाजीज द्वारा मर्डर किया जाता है। इस तरह नाजीज रिलीजियस स्फीयर में भी पूरी तरह इंटॉलरेंट साबित होते हैं और हर तरफ सिर्फ डर का माहौल बना के रखा जाता है। यह सब तो जर्मनी के अंदर चल रहा था। जर्मनी के बाहर यानी कि फॉरेन रिलेशंस को लेकर हिटलर की क्या पॉलिसी रहती है, उसकी चर्चा करना भी जरूरी है। Hitler's foreign policy. दोस्तों, हिटलर पावर में इस वादे के साथ आया था कि वो जर्मनी को एक बार फिर से ग्रेट नेशन बना देगा और पूरे यूरोप को डोमिनेट करेगा। उसकी फॉरेन पॉलिसी के तीन मेन एम्स थे। पहला तो व्यवसाय की संधि को डिस्ट्रॉय करना, क्योंकि हिटलर के अनुसार यह ट्रीटी पूरी तरह अनफेयर थी। ज्यादातर जर्मन्स भी उसकी इस सोच के साथ सहमति रखते थे। दूसरा एम था जर्मन बोलने वाले सभी लोगों को एक देश के अंदर लेकर आना। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मन्स बहुत से देशों जैसे कि ऑस्ट्रिया, चेकोस्लोवाकिया और पोलैंड में रह रहे थे। हिटलर को लगता था कि इन सभी को यूनाइट करके वो एक पावरफुल जर्मनी या ग्रोस डोशलैंड क्रिएट कर सकता है। और उसका तीसरा एम जर्मन्स के लिए लिविंग स्पेस यानी लेबेनश्राम की व्यवस्था करना था। इसके लिए वो ईस्ट में पोलैंड और रशिया की तरफ एक्सपैंड करना चाहता था। अपने एम्स को पूरा करने के लिए वो वायलेंस के थ्रेट का यूज करता है। हिटलर समझ चुका था कि उसके पोटेंशियल दुश्मन फ्रांस और इंग्लैंड किसी भी कीमत पर वॉर को अवॉइड करना चाहते हैं। वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को रिपीट होने से रोकने के लिए कॉम्प्रोमाइज करने के लिए भी तैयार हैं। इसी का फायदा हिटलर अपने एम्स को पूरा करने के लिए करता है।
1930s में फॉरेन पॉलिसी की सक्सेसेस हिटलर को जर्मनी में एक पॉपुलर फिगर बना देती हैं। सबसे पहले 1933 में वो लीग ऑफ नेशंस को छोड़ देता है। इसके बाद 1934 में वो पोलैंड के साथ 10 साल का नॉन अग्रेशन पैक्ट साइन कर लेता है। इस अलायंस के साथ जर्मनी का डिप्लोमेटिक आइसोलेशन खत्म हो जाता है और साथ ही ईस्टर्न यूरोप में फ्रांस द्वारा बनाए गए एंटी जर्मन अलायंसेस भी कमजोर पड़ जाते हैं। अगले पांच साल तक पोलैंड और जर्मनी के बीच कॉर्डियल रिलेशंस रहते हैं, लेकिन हिटलर द्वारा किए गए बाकी अग्रीमेंट्स की तरह ही यह भी उसका एक टैक्टिकल मूव था और उसका इसे लंबे समय तक फॉलो करने का कोई इरादा नहीं था। 1935 में सार रीजन, जिसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी से अलग कर दिया गया था, वो जर्मनी में वापस मिलने के लिए वोट करता है। 1936 में राइनलैंड में हिटलर अपने ट्रूप्स भेज देता है। ट्रीटी ऑफ वर्साय के तहत राइनलैंड को डीमिलिटराइज घोषित कर दिया गया था। जून 1936 में स्पेनिश सिविल वॉर शुरू हो जाता है। हिटलर स्पेन के जनरल फ्रैंको को इसे जीतने में मदद करता है। इटली का डिक्टेटर मुसोलिनी भी जनरल फ्रैंको के लिए मदद भेजता है और यहीं से दोनों के बीच क्लोज कोऑपरेशन की शुरुआत होती है, जो कि रोम बर्लिन एक्सिस नाम की अलायंस को जन्म देती है। 1938 में हिटलर ऑस्ट्रिया को भी एनेक्स कर लेता है और अगले ही साल मार्च 1939 में चेकोस्लोवाकिया पर भी कब्जा कर लेता है। इस दौरान ब्रिटेन और फ्रांस उसे रोकने के लिए कुछ नहीं करते, क्योंकि वो अपीजमेंट की पॉलिसी को फॉलो कर रहे थे। इससे हिटलर के हौसले और बुलंद होते हैं और 1939 में वो पोलैंड पर अटैक लॉन्च कर देता है। पोलैंड पर हमले से पहले खुद को ईस्टर्न फ्रंट पर सुरक्षित रखने के लिए हिटलर यूएसएसआर के साथ मार्च 1939 में 10 साल का नॉन अग्रेशन पैक्ट साइन कर लेता है। इस तरह उसे लगता है कि वो पोलैंड को आराम से जीत लेगा, क्योंकि पैक्ट के अनुसार यूएसएसआर हिटलर का इसमें साथ देगा। और ब्रिटेन और फ्रांस ने जब चेकोस्लोवाकिया के एनेक्सेशन पर हिटलर को कुछ नहीं बोला तो पोलैंड के लिए भी वो उसे नहीं रोकेंगे। लेकिन यहां हिटलर गलत साबित होता है। पोलैंड पर हमला होने पर ब्रिटेन और फ्रांस जर्मनी के अगेंस्ट वॉर डिक्लेयर कर देते हैं और देखते ही देखते सेकेंड वर्ल्ड वॉर की शुरुआत हो जाती है। कंक्लूजन। दोस्तों, हिटलर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद की जर्मन कंडीशंस का फायदा उठाकर पावर में आया। इसके बाद उसने जर्मनी पर पूरी तरह अपना कंट्रोल बना लिया और उसे एक टोटलिटेरियन स्टेट में कन्वर्ट कर दिया। डोमेस्टिक स्फीयर में कंट्रोल एस्टैब्लिश करने के साथ ही वो फॉरेन अफेयर्स में भी जर्मन पावर को असर्ट करना शुरू करता है। शुरुआती सक्सेस हिटलर का हौसला बढ़ाती चली जाती है और अल्टीमेटली हिटलर वर्ल्ड को एक और वॉर की तरफ ले जाता है।